हेलो दोस्तों, नमस्ते। My Universe Tarot में आप सबका स्वागत करती हूँ। My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आज का भी का जो वीडियो लेकर आई हूँ ये है रेत की भविष्यवाणी, आपके पार्टनर्स की फीलिंग। आज दोपहर क्या महसूस कर रहे हैं, तो आज मैं रेत की भविष्यवाणी लेकर आई हूँ आपके पार्टनर्स की आज दोपहर की एनर्जी। लेकिन ये टाइमलेस रीडिंग होगी, ठीक है, जब भी आप देख रहे हो रेजनेट होगी। डेट मैं जब भी देती हूँ आप लोग के वजह से देती हूँ, जबकि डेट देने की कोई ज़रूरत नहीं होती और उस डेट की वजह से बहुत लोग अपने वीडियो को नहीं अट्रैक्ट कर पाते हैं। तो ये आप लोग की मांग पर ही है, चाहे वो डेट हो, आज का डेट हो या फिर कोई भी बात हो। तो देखिए, डेट पर निर्भर नहीं है, कभी भी कोई भी वीडियो सामने आ रहा है तो आप उन्हें देख सकते हो, कभी भी रेजनेट हो सकती है, ठीक है। तो चलिए आज रेत की भविष्यवाणी आपके पार्टनर की एनर्जी देखती हूँ। कलेक्टिव रीडिंग है और सारे साइन के लोग देख सकते हैं, male female married and married सबके लिए है। और वीडियो आपसे जितना रेजनेट है उतना लेना है, बाकी को जाने देना है, रिलैक्स रहना है। तो चलिए पहले हाँ ओम चैंटिंग करती हूँ। ओम चैंटिंग पीस और शांति बैलेंस के लिए, डिवाइन से कनेक्शन स्ट्रॉन्ग करने के लिए, मन में अगर निगेटिविटी है उसे दूर करने के लिए, यूनिवर्स गॉड से कनेक्शन स्ट्रॉन्ग करने के लिए और अच्छे बुरे की परख करने के लिए तो आप ओम चैंटिंग कर सकते हो। स्वास्तिक सुख शांति और समृद्धि के लिए, ठीक है, सुख शांति समृद्धि के लिए, तरक्की के लिए, बरकत के लिए, प्रोडक्शन के लिए, अपने घर परिवार के लिए भी हम मेन डोर पे स्वास्तिक बनाते हैं घर के टेंपल में। या आपको ऐसा लगता है कि जहाँ बैठते हो, जहाँ आप रहते हो, या किचन हो या स्टडी रूम हो, स्टडी टेबल हो, कहीं भी ऐसा लग रहा है तो आप वहाँ स्वास्तिक बना सकते हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ आज दोपहर की एनर्जी आपके पार्टनर्स की। जस्ट प्लीज़ गाइड करें। जय माँ गंगे, हर हर गंगे, हर हर गंगे, हर हर गंगे। जय शिव शक्ति, जय महादेव, जय महाकाल, हर हर महादेव, जय शिव शक्ति, जय माँ गंगे। ऑल आर्केंजल दिव्य शक्ति गाइड करे। हे प्रभु, हे कृष्ण, हे गोविंद, जय माँ काली शेरा वाली, अर्थ मदर फेरी मदर गाइड करें। आज दोपहर व्यूअर्स के पार्टनर्स की फीलिंग्स क्या है, एंजल्स प्लीज गाइड करें, जस्ट प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें।
पहला जो मुझे वन मिनट पहला जो मुझे यहाँ पे जो दिख रहा है साइन, जोडिएक साइन, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग मुझे लिख रहा है सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, ठीक है। लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई ये स्ट्रॉन्ग है। फोर ऑफ कप्स भी है, पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो, मैं हिंदी में भी बोल दूंगी, कैप्रिकॉर्न, टॉरस, वर्गो, ये मुझे स्ट्रॉन्ग साइन दिख रहे हैं, ठीक है। हम्म। यहाँ पे मीन, कर्क और वृश्चिक, मकर, वृषभ और कन्या, तुला, कुंभ और मिथुन। तो इस वक्त जो मुझे साइन दिख रहे हैं मैंने वो बताया आपको, ठीक है, जो स्ट्रांग मुझे दिख रहे हैं, क्योंकि फोर ऑफ कप्स है, द लवर्स भी है, king of pentacles, seven of swords. <clears throat> देखिए यहाँ पे बहुत सारे व्यूवर्स, यहाँ पे आपकी रियूनियन हुई है, ठीक है, और यहाँ पे बहुत सारे व्यूवर्स द लवर्स की वाइब्रेशन है, यहाँ पे रीयूनियन के चांसेस दिख रहे हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर किसी प्रकार से ये या ये मजबूर हैं या ये स्टेप नहीं बढ़ा पा रहे हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे किसी के पार्टनर चीजें छुपा भी रहे हैं और आपको धोखे में भी रख रहे हैं। यहाँ पे कुछ व्यूअर्स, कुछ व्यूअर्स यहाँ पे सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर यहाँ पे आपके साथ चीट भी कर रहे हैं, लेकिन यहाँ आपको नोटिस भी कर रहे हैं। आपके पार्टनर किसी और के साथ भी इन्वॉल्व हैं, ठीक है। ये इंसान मजबूर जरूर दिख रहे हैं और ये जानबूझकर स्टेप नहीं बढ़ा रहे हैं, क्योंकि पहली बात इनके मन में थोड़ा छल कपट भी है और उसके बाद यहाँ पे पेरेंट्स इश्यू भी हैं, कास्ट इश्यू भी हैं।
मुझे लगा कि बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर ने जो चीजें छुपाई हैं वो है मैरिज एंड कमिटमेंट। तो यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर ने आपको धोखा दिया है, जो कास्ट इशू, पेरेंट्स इशू और मैरिज कमिटमेंट से रिलेटेड है, या फिर आपके पार्टनर के लाइफ में अचानक से आपको छोड़कर इनके लाइफ में कोई ऑप्शन भी आया है। ये कुछ व्यूअर्स सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, फोर ऑफ कप्स की एनर्जी है। यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर ऐसा कर रहे हैं। मुझे बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रीयूनियन हुई है, द लवर्स की वाइब्रेशन है, और बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रीयूनियन होने वाली है, लेकिन सबकी नहीं। लेकिन जिसके साथ गलत हो रहा है, आपको मैं ये कहना चाहती हूं, अगर यहाँ पे कोई आपके साथ धोखा और चीट कर रहा है, आपके साथ गलत कर रहा है या गलत बोल रहा है, आपको हर्ट कर रहा है, आपके इमोशन से खिलवाड़ कर रहा है, यानी कि यहाँ पे डिवाइन कहना चाहते हैं कि ये इंसान आपके लिए इस वक्त सही नहीं है। ये बार बार आपको हर्ट करता है या करती हैं, जो भी हो, लेकिन डिवाइन कहना चाहते हैं कि अगर आपको कोई गलत साबित कर रहा है, आपके साथ झूठ बार बार झूठ बार बार झूठ कर कर आपको मैनिपुलेट करता है, तो ये इंसान आपके लिए सही नहीं है। लेकिन आने वाले टाइम में आपके अंदर जो स्ट्रेंथ बढ़ेगी तो ये पर्सन में बदलाव भी आएगा, क्योंकि ये पर्सन झूठ भी बोल रहे हैं, धोखा भी दे रहे हैं और आ, कहीं ना कहीं ये मजबूर भी हैं, ठीक है। लेकिन मुझे लग रहा है कि अभी अभी आपके जो भी पार्टनर हैं उनके आंखों पे पट्टी है, टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। ये पर्सन अगर अभी अभी आपके साथ इन्होंने धोखा और चीट किया, कमिटमेंट मैरिज कर ली है, तो अभी इस वक्त इनके आंखों पे पट्टी है। ये पट्टी हटेगी जरूर, ऐसा दिख रहा है, लेकिन बार बार ये पर्सन आपको हर्ट करता है या करती हैं, उनसे आपको डिस्टेंस मेंटेन करना है, अपने गुस्से पे काबू रखना है, क्योंकि आप में हीलिंग वाइब्स है, हीलिंग पॉजिटिव एनर्जी है आप में, ठीक है, क्योंकि आपने उन्हें गाइड किया, हील किया है। तो ये पर्सन फिर कोशिश करेंगे, इसलिए कि अभी आंखों पे पट्टी है, अभी इनको समझ में नहीं आ रहा।
ये कुछ व्यूअर्स के लिए है कि आपके पार्टनर ऐसा कर रहे हैं, लेकिन ये यू टर्न लेंगे, ठीक है, आज नहीं तो कल लेंगे, यू टर्न लेंगे। लेकिन आपको यूनिवर्स भी कहना चाहते हैं कि बार बार आपके साथ ऐसी घटनाएँ घटित हो रही है, झूठ किया, झूठ बोला जा रहा है, गलत हो रहा है, आपको हट किया जा रहा है, ये उनके लिए, सबके लिए नहीं है, ठीक है। तो ये कुछ वर्ष जिनकी एनर्जी है, आप एनर्जी को पिक कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे गुस्से पे काबू रखना है, टाइम को बर्बाद नहीं करना है, इस टाइम को अपने ऊपर फोकस करना है, क्योंकि आपकी एनर्जी में जो हीलिंग वाइब्स है वो फिर ये आपकी तरफ कोशिश करने वाले हैं। करेंट सिचुएशन में आँखों पे पट्टी है, अभी समझ में नहीं आ रहा, लेकिन एक चीज है कि आपके संस्कार जो हैं उसमें अहंकार बिल्कुल नहीं है, ठीक है। आपके जो भी संस्कार है माता पिता का दिए हुए, चाहे आपके पूर्वजों का जो ब्लेसिंग्स है, आपके संस्कार में अहंकार नहीं है। लेकिन हर इंसान में थोड़ा एटीट्यूड होता है और थोड़ा एटीट्यूड रखना भी चाहिए। देखिए, इंसान प्रैक्टिकल हो बट इतना भी प्रैक्टिकल ना हो कि सामने वाले इंसान के इमोशंस की कद्र ना हो। तो बहुत सारे व्यक्ति आप में एटीट्यूड थोड़ा हो सकता है, लेकिन कुछ आपके संस्कार भी हैं जहाँ अहंकार नहीं आने देते, वहाँ स्वाभिमान आते हैं। तो आप अपने टाइम बर्बाद ना करें। आज अभी इसी वक्त से जो आपके साथ गलत कर रहे हैं अपने ऊपर फोकस करें, ठीक है। ये उनके लिए है जिसके पार्टनर थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन ये आएँगे, क्योंकि यहाँ पे कुछ एनर्जी ऐसी है सेवन ऑफ सोर्स, जो यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स लाइफ में कंफ्यूज हो और समझ नहीं पा रहे हो। लेकिन ये बंदा या बंदी जो भी है यहाँ पे आपको ऑफर करने की कोशिश जरूर करेंगे। ये जो भी है नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन दिख रहा है, फैमिली इशू, बहस, ड्रामा, कंफ्यूजन भी उनके लाइफ में हो रहा है, लेकिन ये पर्सन ऑफर करने की सोचेंगे। फोर ऑफ कप्स की एनर्जी है, ठीक है। ये पर्सन आपको ऑफर करने की कोशिश करेंगे, लेकिन अगर आप उनकी यादों में रहे, रोते रहे, स्पाई करते रहे तो कुछ नहीं होगा, टाइम आपका बर्बाद होगा। अगर उन्हें बदलना है तो आपको अपने स्वाभिमान को, अपने संस्कार को देखना होगा।
ठीक है? उनको पता है, इतनी आसानी से वो आपको भुला नहीं सकते, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि आपको इन्होंने हट किया है या आपके प्यार को ठुकराया है। लेकिन यहाँ पे स्ट्रांग एनर्जी है कि वो ऑफर करना चाहेंगे। अभी इस वक्त कंफ्यूजन है, डिसीजन नहीं है। देखिए यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर पीछे किसी को छोड़कर आगे बढ़ सकते हैं, चाहते हैं पुराने रिलेशनशिप को छोड़ना। ये कुछ व्यूअर्स की एनर्जी अब आ रही है। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर की कुछ एनर्जी ऐसी भी आ रही है कि यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपकी रियूनियन होने वाली है और कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर डिसीजन भी लेना चाहते हैं जो कि पुराने रिलेशनशिप को छोड़ना चाहते हैं, किसी टॉक्सिक रिलेशनशिप को या फिर उनकी जहां नहीं बन रही है। ठीक है, कुछ व्यूअर्स पुराने रिलेशनशिप को छोड़कर ये पर्सन आपके साथ इस रिलेशनशिप पे काम करना चाहते हैं, लेकिन आप दोनों के रिलेशनशिप में प्यार बहुत है। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर पुराने रिलेशनशिप को छोड़कर जो आगे आ रहे हैं, आपसे मिलना चाहते हैं, रियूनियन चाह रहे हैं, तो यहाँ पे आप दोनों में रिस्पेक्ट और प्यार बहुत है और यहाँ पे इन्फिनिटी की एनर्जी है। तो यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर और आप में बहुत अच्छी बॉन्ड है, एक दूसरे को समझते हो, एक दूसरे के बगैर खुश नहीं हो, इमोशंस को समझते हो, चाहे वो कोई इशारा भी कर दे या आप एक इशारा कर दो तो बहुत जल्द आप दोनों एक दूसरे को फील करते हो। लेकिन यहाँ पे आप दोनों के रिश्ते पे किसी की बुरी निगाहें भी हैं, क्योंकि आप दोनों का प्यार और आप दोनों की खुशी किसी को यहाँ बर्दाश्त नहीं होता। और आपके पार्टनर की थॉट्स जो है वो किसी और से मैच नहीं होता। यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आप दोनों में स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है, तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग कनेक्शन के बजाय ये किसी पीछे टॉक्सिक रिलेशनशिप को या पुराने रिलेशनशिप को छोड़कर ये आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं। वो किसी और के साथ भी है तो उनसे ये डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं, आपको सोच रहे हैं और काफी ये दुखी हो रहे हैं।
आपको मनाना भी चाहते हैं, गलतियों को एक्सेप्ट करना चाहते हैं। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर अपने करियर की ग्रोथ पर फोकस करना चाहते हैं और इस ग्रोथ में आपके प्यार की, आपकी सपोर्ट की सख्त ज़रूरत है। चाहे वो मेंटली हो या आपका केयर हो या आपका पैम्पर हो या फिर उनके साथ आप काम करो। मेंटली भी और फिजिकली भी, इवन की फाइनेंशियली भी, या फिर पैम्पर कीजिए, केयर कीजिए, उनके साथ रहिए, उन्हें सपोर्ट कीजिए। तो उन्हें अपने करियर पे, अपने गोल्स पर फोकस करना है। ये पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं, रियूनियन हो चुकी है या रियूनियन के चांसेस हैं, लेकिन यहाँ पे आप दोनों का बॉन्ड, प्यार बहुत स्ट्रांग है, इन्फिनिटी भी है। आपके पार्टनर चाहते हैं कि आप थोड़ा बैलेंस करें, ठीक है। आपके पार्टनर चाहते हैं कि थोड़ा बैलेंस करें। देखिए, पहली एनर्जी में जिनके साथ धोखा हो रहा है, चीट हो रहा है, प्लीज आप उस एनर्जी को अगर लेना चाहते हैं जिनकी, वो जरूर कमेंट में लिखेंगे और उस guidance को फॉलो करेंगे। कुछ एनर्जी ऐसी है कि प्यार अनकंडीशनल है अभी इस वक्त, जो मिलना चाहते हैं, रियूनियन चाहते हैं। तो आपके पार्टनर यहाँ पे आपके साथ एक बैलेंस चाहते हैं। ये काफी सोचे कि आपसे क्या बात करना है, क्योंकि आपके पार्टनर आपसे मेंटली एंड फिजिकली करीब भी आना चाहते हैं। कुछ व्यूअर्स आप उन्हें नजर अंदाज कर रहे हो, ऐसा उन्हें लग रहा है, या आपने कोई डिसीजन ले लिया है, लेकिन ये पर्सन आपसे बात करने को उत्सुक हो रहे हैं, या हो सकता है कॉल मैसेज आ चुका हो। हम्म देखिए, अपने रिश्ते में एक बदलाव लाना चाहते हैं। बदलाव मीन्स क्या? मतलब आप लोग में कांटेक्ट होती रहे, बातचीत होती रहे, एक दूसरे से कनेक्शन स्ट्रांग रहे, आपके पार्टनर यही चाहते हैं। कुछ व्यूअर्स यहाँ पे उन्हें लग रहा है कि आप बदल रहे हो और उन्हें उन्हें नजरअंदाज कर रहे हो। ये पर्सन आपकी तरफ स्टेप बढ़ाना चाहते हैं या फिर आपसे कांटेक्ट हो गई है। इस रिश्ते को ये बेहतर बनाना चाहते हैं और नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं। लेकिन अगर फ्यूचर की बात की जाए तो ये डिसीजन अगर लेते हैं तो बहुत सोच समझ कर डिसीजन लेंगे ताकि आप दोनों लाइफ में अच्छे से बैलेंस कर सको। लेकिन इनके मन में है इस रिश्ते को ये बैलेंस कर कर चलना चाहते हैं और बेहतर बनाना भी चाहते हैं।
आपसे बात करने को उत्सुक हो रहे हैं, मिलने को उत्सुक हो रहे हैं। एक पैशनेट एनर्जी भी है। आपके साथ डेट पे जाना चाहते हैं या ये ट्रैवल करना चाहते हैं। कुछ वर्ष आपके पार्टनर अंदर से बहुत हिम्मत जुटा रहे हैं आपको समझाने के लिए, आपको मोटिवेट करने के लिए, चाहे वो मैरिज हो, कमिटमेंट हो या आप दोनों का साथ हो। ठीक है, कुछ लीगल इशू से रिलेटेड बात हो रही है, चाहे वो प्रॉपर्टी हो या डिवोर्स हो। कहीं ना कहीं कुछ भी आपके पार्टनर पीछे कुछ छोड़ना चाहते हैं और आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं। थोड़ा इन्हें वक्त दीजिए और आप इन्हें सपोर्ट कीजिए। यहाँ पे एरिस, लियो एंड सैजिटेरियस की एनर्जी है। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप मुझे दिख रहा है, थ्री ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, तो यहाँ पे ट्रैवल भी दिख रहा है। ठीक है, यहाँ ट्रैवल भी दिख रहा है, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी है। हम्म, तो ये आपके पर्सन जो भी हैं इस वक्त कह रहे हैं कि थोड़ा ठहरो और इंतजार करो, मैं सब कुछ सही करूंगा या करूंगी। तो आपके पार्टनर और आप में जो स्ट्रांग बॉन्ड है, तो ये पर्सन इस रिश्ते पे काम करना चाहते हैं और बेहतर करना चाहते हैं और आपको बेपनाह प्यार करते हैं। ये पर्सन आपसे फाइट भी करते हैं, ये पर्सन कभी-कभी आपको ट्रिगर भी करते हैं, लेकिन फिर भी ये आपको ट्रिगर करने के बाद, कुछ कह देने के बाद ये पूरी तरह सो नहीं पाते हैं, क्योंकि जब भी आपको ये हट करते हैं, कई दिन कई रात इनके खराब हो जाते हैं, बेकार हो जाते हैं। कुछ व्यूअर्स आप यहाँ नाराज हो तो आपके पर्सन कहना चाहते हैं आपकी नाराजगी जायज है। आपके पर्सन कहना चाहते हैं पुराने वक्त को याद करो कि जब भी हम रूठे तो मनाए भी हैं, फिर ये दुनिया क्यों आई है। तो आपके पार्टनर आपसे बात करना चाहते हैं, कॉल मैसेज भी करना चाह रहे हैं, या फिर हो सकता है बहुत सारे व्यूअर्स आपके तरफ कॉल मैसेज आया हो, वीडियो कॉल भी आया हो, लेकिन कभी-कभी आप लोग में इतना मनमुटाव हो जाता है, बहस फाइटिंग हो जाती है, इस लड़ने से झगड़ने से आप दोनों ही परेशान रहते हो और चाहते हो दोनों। देखिए कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर जो है ना, अगर आप इन्हें नज़रअंदाज कर रहे हो, ये आप तक पहुंचने का कोई जरिया ढूंढ रहे हैं। फ्रेंड से बात करना, आपसे कैसे कम्युनिकेट करना, आप तक कैसे बहाना बनाकर आपको मनाना, तो आपके पार्टनर की कुछ प्लानिंग भी चल रही है।
आप तक पहुंचना चाहते हैं या फिर आपको वो अपने पास बुलाना चाहते हैं, आपसे बातचीत करना चाहते हैं। कुछ वर्ष आपके पार्टनर हिम्मत जुटा रहे हैं कि आपसे कैसे कम्युनिकेट करें। अगर आपने कोई सवाल जवाब किया इनसे और उन सवाल का जवाब नहीं मिल रहा तो ये पर्सन सोचें कि आपको कैसे मनाएं, कैसे कन्विंस करें, कैसे गलतियों को एक्सेप्ट करें और रिश्ते को कैसे बेहतर करें। लेकिन ये बंदा या बंदी जो भी है सोच समझ कर डिसीजन लेगा या लेंगे, क्योंकि इनके ऊपर भी किसी तरह का रिस्पॉन्सिबिलिटी है, चाहे वो इनको कोई कंट्रोल करता है या फिर इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और यहाँ स्ट्रांग है, ये किसी के साथ भी हैं तो ये खुश नहीं है, लेकिन डिसीजन लेंगे आपके पर्सन, लेकिन स्लो लेंगे। लेकिन इस वक्त चाहते हैं कि आपसे कम्युनिकेशन हो जाए, जिसके लिए ये थोड़ा सा अंदर से एक होता है ना उत्सुकता, खुशी, पीस, वो वाली वाइब्रेशन ढूंढ रहे हैं और ये चाह रहे हैं कि आपकी आवाज़ सुन ले, आप में बातचीत हो जाए। ठीक है, तो ये पर्सन आपके तरफ आने का या आपको बुलाने का ये प्लानिंग कर रहे हैं। यहाँ पे जो मुझे लेटेस्ट दिख रहे हैं ना, एस की स्ट्रांग एनर्जी है, यू है, यू बहुत स्ट्रांग है, ठीक है, बी है, ए है, टी है, वी भी बहुत स्ट्रांग है, यू भी स्ट्रांग है, बी स्ट्रांग है, ए स्ट्रांग है, एल भी है स्ट्रांग मुझे दिख रहा है, एस है, एम है, एन है। यहाँ पे एक हार्ट से बना है, ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक हार्ट से बना है, यहाँ पे एक हार्ट से बना है। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि आपके रिलेशनशिप में थोड़ा डिस्टेंस है, बट यहाँ पे कहीं ना कहीं दिल जो है, हार्ट जो बना है, एक मतलब यहाँ काउंटर पार्ट की energy, heart to heart conversation, the lovers की एनर्जी में आपने देखा होगा, एक हार्ट है मतलब एक ही सोल है, दो बॉडी है। तो बहुत सारे व्यूअर्स मुझे लग रहा कि आप जा रहे हो वो मिलने आ रहे हैं, यहाँ पे एक दूसरे के दिल धड़क रहा है, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ रियूनियन, सेलिब्रेशन या लॉन्ग ड्राइव या आप ट्रैवल करो या वो ट्रैवल कर रहे हैं, ठीक है? सी भी स्ट्रांग दिख रहा है। सी एक हार्ट बहुत खूबसूरत बना है। यहाँ भी हार्ट है, यहाँ भी हार्ट है। क्या बात है। यहाँ भी एक हार्ट बना है, यहाँ भी एक हार्ट बना है। ठीक है, बहुत खूबसूरत सी एनर्जी है। तो बहुत सारे व्यूवर्स यहाँ पे रियूनियन के चांसेस हैं, लेकिन ये इनकी मन की बात है बाबू, ठीक है। हम्म यहाँ पे पी भी है, आर भी है, एस भी है, के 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 एस आर, जी एक्स, ये मुझे लेटेस्ट यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो बहुत सारे व्यूअर्स, कुछ व्यूअर्स मुझे लग रहा है कि आपके पार्टनर आपका सपोर्ट चाहते हैं करियर में और बिजनेस में। कुछ व्यूअर्स आप उनका साथ पहले भी दिया करते थे और कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर आज भी साथ चाहते हैं आपका, ठीक है, आपके साथ वर्क करना चाहते हैं, या फिर हो सकता है कि किसी तरह से आप उन्हें सपोर्ट करते हो, ठीक है, किसी तरह से आप उन्हें सपोर्ट करते हो, ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है। हम्म मुझे लग रहा है कुछ आप या आपके पार्टनर इंफॉर्मेशन गेन कर रहे हो फ्रेंड से या सोशल मीडिया पे। मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ पे बहुत सारे व्यूवर्स आप सोशल मीडिया पे या फिर फ्रेंड के थ्रू आप आप या आपके पर्सन कोई किसी किसी तरह की जानकारी ले रहे हो, स्पाई वाली एनर्जी है। देखिए यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आपके प्यार, आपके पार्टनर आपको ऑफर करना चाहते हैं, रियूनियन चाह रहे हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके साथ कुछ गलत भी हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आपके साथ धोखा और चीट भी हो रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी एनर्जी है कि आप एक हीलर की तरह हो, वो यू टर्न लेंगे। अभी आंखों पे पट्टी है जिनके साथ धोखा हो रहा है, तो आपका काम है कि आपको मैनिफेस्टेशन करना है, ठीक है, और प्रेयर प्रार्थना करना है, खुद को हील करना है। हम्म। तो यहाँ बहुत सारे व्यूअर्स आपकी और आपके पार्टनर की रीयूनियन होने वाली है। मिस भी बहुत कर रहे हैं क्योंकि द स्टार की एनर्जी है, तो यहाँ मिस भी बहुत कर रहे हैं। लेकिन आप लोग में कंफ्यूजन है, चाहे दोनों एनर्जी की बात की जाए, आप लोग रिलेशनशिप में कंफ्यूजन बहुत है, लेकिन दूसरी एनर्जी में प्यार बहुत है।
यहाँ देखिए बहुत सारे viewers heart to heart conversation है, बहुत सारे व्यूअर्स आपकी द लवर्स की एनर्जी है, लेकिन यहाँ पे किसी की बुरी निगाहें भी आप दोनों के रिलेशनशिप में, जहाँ आप लोग का प्यार स्ट्रांग है, ठीक है। लेकिन बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर आना चाह रहे हैं, बहुत लोग की रियूनियन हो रही है, ट्रैवल दिख रहा है, बातचीत हो सकती है, वीडियो कॉल हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, one and two, two number important है, सेवन नंबर इंपॉर्टेंट है, फोर नंबर इंपॉर्टेंट है, वन नंबर इंपॉर्टेंट है, टेन नंबर इंपॉर्टेंट है, सिक्स नंबर इंपॉर्टेंट है। जो मुझे नंबर्स दिख रहे हैं मैं आप लोग को बता दे रही हूँ, उससे ज़्यादा मुझे नंबर्स यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहे हैं। लेकिन यहाँ पे याद रखिए व्यूअर्स जी कि कुछ व्यूअर्स आपको आपके पार्टनर आपके साथ गलत कर रहे हैं, धोखा दे रहे हैं, लेकिन उनको समझाने के लिए आपको अपने ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है, ठीक है। इस वक्त सेल्फ लव के ऊपर फोकस करें, क्योंकि कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर किसी प्रकार का धोखा या चीट कर रहे हैं। ये पहली एनर्जी में निकली थी। दूसरी एनर्जी में कि बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रियूनियन होने वाली है, बातचीत हो रही है, विश फुलफिलमेंट की एनर्जी है, नाइन ऑफ कप्स की भी एनर्जी है। तो यहाँ बहुत सारे आपकी व्यूअर्स ही आपकी विश पूरी होने वाली है, ठीक है। लेकिन यहाँ बहुत सारे व्यूअर्स आपको अपने ऊपर फोकस करने की भी ज़रूरत है, ठीक है। तो चलिए मैं अब कार्ड से देख लेती हूँ। आज दोपहर की एनर्जी में आपके पार्टनर की एनर्जी भी देख लेती हूँ। वो तो रेत की भविष्यवाणी से हो गई, कार्ड भी देख लूँ। एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल आर्कएंजल दिव्य शक्ति गाइड करें। आज दोपहर की एनर्जी व्यूअर्स के पार्टनर्स की next and action, next action देखती हूँ। एंजल्स प्लीज गाइड करें। तो आप देखिए, आपको जिनको लग रहा है कि आपके पार्टनर धोखा और चीट कर रहे हैं, यहाँ पे आप ओम चैंटिंग करना शुरू करें, नेचर से कनेक्ट होना शुरू करें, उसके बाद मैनिफेस्टेशन करें और टेलीपैथी करें, सब कुछ बेहतर हो जाएगा, ठीक है। आपके अंदर स्ट्रेंथ आएगी, आपके अंदर कॉन्फिडेंस बनेगा, आपकी हीलिंग हो जाएगी, तो आप स्ट्रांग हो जाओगे। जहां आप स्ट्रांग हो गए, हो जाओगे ना, तो उन, वो आपके पार्टनर वो कमजोर पड़ने लगेंगे, क्योंकि आपकी एनर्जी से उनकी एनर्जी चार्ज होती है। इसलिए सेल्फ लव बहुत ज़रूरी है। जब तक आप खुद की कदर नहीं करेंगे वो आपकी कदर नहीं करेंगे। अगर उन्होंने अगर आपके साथ धोखा दिया है तो आने वाले टाइम में उनके साथ भी वही होगा, अगर आप सेल्फ लव करते हो तो। तो खुद को बदलने के लिए आपको ऐसा करना है जब आपको रिजल्ट चाहिए। तो कुछ बाबू आप लोग को अवेयर रहना है, ठीक है। लेकिन वो बदलेंगे ज़रूर, ऑफर करेंगे वो ज़रूर। ऑफर की एनर्जी आ रही है कि ऑफर करना चाहेंगे आने वाले टाइम में।
नेक्स्ट एक्शन, बहुत सारे व्यूअर्स रियूनियन भी हो रही है, विश फुलफिलमेंट की एनर्जी है। नेक्स्ट एक्शन दोपहर की एनर्जी में द हर्मिट। नेक्स्ट एक्शन मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की एनर्जी दोपहर की किंग ऑफ पेंटिकल्स। मैंने बोला था ना किंग ऑफ पेंटिकल्स। हम्म देखिए कुछ व्यूअर्स आपके रिलेशन पे स्ट्रगल चल रहा है तो मैं बता देती हूँ, ऑफर हो रहा है। Three of wands long distance relationship है, मैंने बोला था कुछ व्यूअर्स आपको वेट करना पड़ेगा। पेंटिकल्स की एनर्जी है। <clears throat> चलिए कार्ड को क्लियर करती हूँ। द हर्मिट, कुछ आपके पार्टनर उदास हैं, आपके बारे में सोच रहे हैं, आप उन पर फोकस नहीं कर रहे हो, नज़रअंदाज कर रहे हो, अपने करियर अपने ऊपर फोकस कर रहे हो, ऑफर करने की सोच रहे हैं, आपसे बात कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ भी आप दोनों के रिलेशनशिप में स्ट्रगल दिख रहा है, परेशानी दिख रही है जो सोसाइटी समाज से रिलेटेड भी है। आप उन्हें बहुत, आपको वो बहुत पसंद करते हैं और आपको अपना पार्टनर बनाना चाहते हैं। देखिए कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर के पास हो सकता है पहले से ज़्यादा अब ये काफ़ी रिच हो चुके हैं। कुछ व्यूअर्स जिनको धोखा मिल रहा है तो वो अपने पैसे के घमंड पर कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर थोड़ा आपको एटीट्यूड दिखा रहे हैं, लेकिन ये मैस्कुलाइन एनर्जी में ये आएंगे जरूर, ऑफर करना चाहते हैं। मेजर अरकाना से भी देख लेती हूँ। तो यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स रियूनियन हुई है, कुछ व्यूअर्स आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि आपके पार्टनर में थोड़ा बदलाव आया है, जिन्हें धोखा मिल रहा है। Next action judgement, strength. Next action में द हाई प्रीस्टेस, किसी की बुरी नजर है, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ पे मुझे दिख रहा है, कुछ व्यूअर्स आप मैनिफेस्ट कीजिए जिनको बहुत दर्द पेन मिल रहा है, धोखा मिल रहा है, तो यहाँ पे आपको मैनिफेस्ट करना है, आपकी रियूनियन जरूर होगी, ठीक है। और बहुत सारे व्यूअर्स अगर आपने मैनिफेस्टेशन किया है तो आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी होगी। बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रियूनियन भी हो रही है, ठीक है। लेकिन कुछ व्यूअर्स मुझे लग रहा है आप या आपके पर्सन हर्मिट मोड में भी हो, लेकिन यहाँ पे आपको खुद पर वर्क करना है। तो यहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रियूनियन होने वाली है, ठीक है। बहुत सारे व्यूअर्स आपकी रियूनियन होने वाली है, जिनकी जिनकी होगी तो ज़रूर कमेंट में लिखेंगे। लेकिन बहुत सारे व्यूअर्स मैं कहना चाहूँगी आप दोनों के बीच में कोई फीमेल है जो आपका भला नहीं चाहती, बुरी नज़र है, लेकिन यहाँ पे आपके पार्टनर के अंदर कहीं ना कहीं देखा जाए उसका असर है। लेकिन आप घबराइए नहीं, जजमेंट है, स्ट्रेंथ है। ये जजमेंट और ये स्ट्रेंथ आपके लिए है जिनके साथ धोखा हुआ है। तो आप अपनी पावर को पहचाने, अपनी स्ट्रेंथ को पहचाने और जजमेंट गॉड आपके साथ जस्टिस करेंगे, ठीक है। और व्यूअर्स जिस दिन आप इस एनर्जी में आ जाओ, द हाई प्रीस्टेस की एनर्जी में, आपके साथ न्याय होगा, ठीक है, आपके साथ न्याय होगा।
लेकिन यहाँ डेवल है तो डेवल क्यों है? डेवल कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच में कोई है और इनको खात्मा करना है। तो आप अपनी इंट्यूशन को फॉलो करें, ओम चैंटिंग करें, मेडिटेशन करें। द हाई प्रीस्टेस की एनर्जी क्या होता है? जिनके पास बहुत बल होता है, ठीक है? तो आप अपने ऊपर फोकस करें जिनके साथ धोखा हो रहा है, अपनी पावर को देखें, आपके साथ जस्टिस होगा। खुद को जज ना करें, आप बहुत अच्छे सोल हो। अगर आपके साथ कुछ ऐसा हो रहा है तो आपके साथ पॉजिटिव भी होगा, ठीक है? तो ये है आज दोपहर की एनर्जी, आपके पार्टनर की रेत की भविष्यवाणी। तो guidance को जरूर फॉलो करेंगे और जिनकी जिनकी रीयूनियन हुई है कमेंट में लिखेंगे, जिनकी रीयूनियन होने वाली है कमेंट में लिखेंगे, ठीक है? और जिनकी नहीं हो रही बाबू, सेल्फ लव करेंगे, मेडिटेशन करेंगे, मैनिफेस्टेशन करेंगे। आने वाले टाइम में दोनों रिलेशनशिप में जो कंफ्यूजन है वो क्लियर हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे उस वाइब्रेशन में फोर ऑफ कप्स की एनर्जी आ रही, कंफ्यूजन है, ऑफर करना वो चाहेंगे, ठीक है? लेकिन फिर भी कलेक्टिव रीडिंग है, आप अपना ध्यान रखिए, इंट्यूशन को फॉलो कीजिए, मैनिफेस्टेशन, मैनिफेस्टेशन कीजिए, ठीक है? और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much and God bless you.